कबीर का यह दोहा तो आपने जरूर सुना होगा। अति का भला न बोलना, अति की भली न चूप, अति का भला न बरसना, अति की भली न धूप। अगर आसान भाषा में कहें तो जब भी कोई चीज बहुत ज्यादा मात्रा में हो जाती है तो वो अच्छी नहीं रह जाती। ये बात तब भी सही साबित होती है जब हम बात कर रहे हों आपको जीवन देने वाली गैस ऑक्सीजन की। सुनने में यह बात काफी अजीब और असंभव सी लगती है, मगर ऑक्सीजन जिस तरह हमें जीवन देती है उसी तरह हमारी जान भी ले सकती है। तो चलिए जानते हैं कि ऑक्सीजन हमारे लिए किस तरह घातक है। एक औसत आदमी हर मिनट लगभग सात से आठ लीटर हवा सांस में लेता है। इस हवा में लगभग 21 प्रतिशत ऑक्सीजन होती है, जिसमें से लगभग 5 से 6 प्रतिशत हमारे खून में मिल जाती है और हमारे शरीर की कोशिकाओं को एनर्जी देती है। शेष लगभग 15 प्रतिशत ऑक्सीजन को बाहर निकाल दिया जाता है। समस्या वहां पर आती है जब इस हवा में ऑक्सीजन की मात्रा 21 प्रतिशत से अधिक हो जाती है या फिर हमें अधिक दबाव में सांस लेना पड़ता है। इस तरह की कंडीशन गोताखोरी, हाइपरबारिक ऑक्सीजन थेरेपी और इंक्यूबेटर में देखी जा सकती है। ऑक्सीजन की अधिक मात्रा से माइटोकॉन्ड्रिया फ्री रेडिकल का प्रोडक्शन बढ़ा देता है। जी हाँ, ये वही फ्री रेडिकल्स हैं जिनका नाम आपने टीवी के एड्स में सुना होगा, स्पेशली कॉस्मेटिक प्रोडक्ट और हेल्थ प्रोडक्ट के एड में। ऑक्सीजन की अधिक मात्रा से नाइट्रिक ऑक्साइड, परऑक्सीनाइट्राइट, ट्राईऑक्सीडेन जैसे फ्री रेडिकल की मात्रा बहुत बढ़ जाती है। ये फ्री रेडिकल कोशिकाओं की दीवारों को नुकसान पहुंचाने लगते हैं। हमारे फेफड़े में मौजूद एल्वियोलाई, जिनके माध्यम से ऑक्सीजन खून में पहुंचती है, ऑक्सीजन की अधिक मात्रा से बहुत प्रभावित होते हैं। फ्री रेडिकल एल्वियोलाई की दीवार को डैमेज करने लगता है, जिससे एल्वियोलाई की कोशिकाएं फूल जाती हैं और उनमें फ्लूइड भरने लगता है, जिससे शरीर की ऑक्सीजन को ग्रहण करने की क्षमता कम होने लगती है। इसके अलावा ये फ्री रेडिकल्स आरबीसी के प्रोटीन और धमनियों की दीवारों को भी कमजोर करते हैं। इन सभी कारणों से ऑक्सीजन की सप्लाई हमारे शरीर में बाधित होने लगती है। ये फ्री रेडिकल्स लिवर, दिल, अंतःस्रावी ग्रंथियों और किडनी को भी नुकसान पहुंचाते हैं।
फ्री रेडिकल्स नर्व सेल्स पर भी अटैक करते हैं और उन्हें डैमेज करते हैं। आंखों के नर्व सेल के डैमेज होने से अंधे होने का खतरा बढ़ जाता है। कुछ नवजात बच्चों को इंक्यूबेटर में रखने से अंधापन ज़्यादा ऑक्सीजन की वजह से ही होता है। इसके अलावा नर्व सेल्स के डैमेज होने से बेहोशी, दौरे पड़ना तथा सेरेब्रल पैल्सी का खतरा भी बढ़ जाता है और अगर सही समय पर उपचार ना मिले तो मौत भी हो सकती है। तो अब आगे से याद रखिएगा कि कोई भी चीज़ ज़रूरत से ज़्यादा हो तो वो अच्छी नहीं होती। फ्री रेडिकल्स के बारे में और जानने के लिए हमारी कैजुअली एक्सप्लेन सीरीज़ का वीडियो देखना ना भूलें। साइंस से भरपूर और वीडियो देखने के लिए हमारा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें।